सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासिया, कैसा रहीगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुविचार सी अगर जीवन में जंग अपनों से हो, तो उनसे हारशाना चाहिए, क्योंकि जिन्दगी में कुछ रिस्ते बहुत अनमोल होती हैं अक्सर बढ़ती हुई समझ, जीवन को मोन की उर ले चाती है, दुख सबके हिस्से में आते हैं, फर्क बस इतना सा है, कोई दिखा देता है, और कोई दिल में छुपा के रखता है आज का पंचांग, 14 सितंबर 2022, देन बुद्ध्वार, आश्विन मास के क्रिश्न पक्ष के, 4 तिथी, सुबा 10 बचकर 25 में लट तक रहेगी, इसके उपरांद, पंचमी तिथी प्रारम हुचाएगी आश्विनी नामक नक्षत्र, सुबा 6 बचकर 57 में लट तक रहेगी, इसके उपरांद, भर्णी नामक नक्षत्र प्रारम हुचाएगी आज का राहू काल, अर्था दिन का सबसे असुप सम्में, दोपहर 12 बचकर 22 में लट से, एक बचकर 23 में लट तक रहेगा आज का कोई अभिजीत महुरत नहीं है, आज शंद्रमा मेश राशी पर संचार करेगी, और आज शूरिय सिह राशी पर रहेंगे तुलारा से 14 सितंबर 22 दिन बद्धुहार, बदलाव भी जरूरी है, आपकी योजनाय घर में किसी मदभेदे किसे आवशक मरमत के कारण रध हो सकती है जोखिम भरे निवेश से बचें, सभी निर्णयों को ध्यान पूर्वक लेने के लिए समय निकालें आत्मने रिक्चन आज के जवरत है, बिक्रिय असोदे के लिए आज के दिन महत्वपूर्ण है, नए अनुबंदों की शुरुबात होगी जब कार्य के लिए आपके जुनूर और समणपन की बात आती है तो आपको पसंद करने वाले लोगों की कमी नहीं है क्योंकि आप में सपने को वास्तविक्ता में बदलने की छमता है अगर महानता हासिल करना चाहते हैं तो इजाजत लेना बंद करिए आज के दिन कुछ अनिश्चिस सा है आपको संदेशे लोगों से बात करते हुए अधिक शौधार रहना होगा यह समय सामना करने और फैसले लेने के लिए भी उप्युकता है आप जिन अवांचित स्थीतियों से बचना चाहते थे आपको उन में खीचा जाएगा कुछ कठोर निर्ने लेने होंगे हाला कि आप दबाव में भी सही फैसले ले पाएंगे और कुल मिला कर सब अच्छा होगा समाचे कतिवीधियों में अपनी उपस्तिती जरूर रखी महत्तोपुर्ण लोगों के साथ मुलाकात लाबदायक रहेगी घरते था वेविशे दोनों जगर उचे समंजे से बना रहेगा अगर परवारिक मामला उल्चा हुआ है तो आज उसका समाधान निकल सकता है इससे पहले कि नकरात्मक विचार मांशिक बीमारी का रूप ले ली आप उन्हें खत्म कर दी ऐसा आप किसी दानपुन्य के कारियों में सहभागीता की जरिय कर सकती है जैसे आपको मांसिक संतोष मिलीगा जमिन ये किसी प्रॉपर्टी में निवेश करना अच्छा आप के लिए घहातक हो सकता है जितना हो सकी इन चीजों में निवेश करने से बचे अगर आप पार्टी करने की सोच रही है तो अपनी अच्छे दोस्तों को बुल लाएं ऐसे कई लोग होंगे जो आपका उर्शा बढ़ाएंगी रोमान चक दिन है क्योंकि आपका प्रिय आपको तोफा ये उफार दे सकता है कुछ के लिए पार्ट टाइम नौकरी अच्छा विकल्प है वक्ते से बढ़ कर कुछ नहीं होता इसलिए आप वक्त का सदूपयोग करती है लेकिन कई बर आपको जीवन को लचीला बनानी की जवरत भी होती है और अपने घर परिवार के सांथ समय बितानी की भी जिवरत होती है आपको मैसूस होगा कि आपका वैवाहिक जीवन बहुत खुबसूरत है किसी काम में अच्छानक से बड़ा बदलाव आईगा उसकी वज़े से आपका वैक्तित्व भी बदलता हुआ दिखाई दीगा जीवन में नए वैक्ति के आने से भै और नकरात्मकता दूर हो सकती है इस टॉक मार्केट से जुड़े लोगों को अपने काम में बड़ा बदलाव नजर आ सकता है आपके द्वारे लिएगे निर्ने की वज़े से पार्टनर की नराजकी का सामना करना पड़ सकता है लेकिन पार्टनर आपकी मदद भी करेंगे माईग्रेन की तकलीप बढ़ सकती है शौधानिया रिस्क प्रवित्ती के कार्योशे दूर रहे वित्ती मामलों में हिसाब किताब करते समय शौधानी बरती नुकसान होने के इस्तिती बन रही है वहन चलाते समय भी शौधानी बरती घर की छोटी मोटी नकरात्मक बातों को नजर अंदाश रखी बात करते हैं लब लाइफ की परवारजनों के साथ कोई मरोरंजक प्रोग्राम बनेगा प्रेम सम्मंधों को भी परवारिक स्विक्रिती मिलने से विवा में पड़े लिथोने के ओशर बनेगे आज का दिखतर समय आप अपने घरे लू मामलों को सुलजाने में गुजारेंगे इस समय आप प्यार और रोम्यांस को लेकर बीहत और शाहित और उताव लें हैं बश्रमंधों पर नियंतर रखें दिल किसी खास के लिए धड़कता है तो प्यार के इज़ार में देरी ना करें आज अप जिस भी वैक्ति से मिलेंगे वो आपके कुर रवये और करिसमे से बच नहीं पाएगा हर कोई आपके छमताओं और प्रतिबधताओं की तारिफ करेगा अगर आपका प्यार एक तरफा है तब भी चिंता ना करें जैसे जैसे आपका करस आपको अधिक जानेगा वैसे ही आपकी नस्दीक्यां बढ़ेगी बस कोसिस करना ना छोड़ें बहुत सारे प्रेमियों में इसे छाट कर किसी एक को चुनने की कोशिश में अधिक समय वेर्थना करें आपका व्यक्तित वह आकर्शक है लेकिन इसे में आपकी किस्मत के साथ ना देने के कारण आपका जादू काम नहीं कर रहा जब आपकी से निश्कर्श पर पहुँचेंगे तब आपको समझ आए गए कि आपने बिलकुल ठीक किया है बात करते हैं करियर की आज आप काफी मेहनत के साथ भाग दोड करेंगे परन्तू उतना संतोश रनक पर ना मिलना मुस्किल होगा दिल छोटा ना करें हर दिन एक जैसा नहीं होता और किसी किसी दिन मेहनत काम नहीं आती आज की घटनाएं आपके लिए सबक का काम करेगी जो आपको कुछ करने के लिए प्रेरित करेगी जिसे के आप योजना और संधी बना कर आगे बढ़ सकते हैं नया क्रेकार्ड ना बनवाएं खुदाय मिट्टे या पाइपलाइन से सम्मंदत असाइमेंट आपको आर्थिक लाप पहुँचाएंगी आप मेंसे कुछ लोगों को प्रतिसफरधा और प्रतिद्वंदी का भी सामना करना पड़ेगा मा की तरह की इस्तरिया केयर टेकर की जोरत के समय मदद करें जुआ सेयर या सट्टे बाजी आप के लिए बिनास का कारण बन सकती हैं बिक्रिय सौदे के लिए यह महत्वपूर्ण दिन हैं आप जानते हैं कि सफल होने के लिए क्या करना चाहिए और आप अपने कोशल को उप्योग करने से नहीं डरती याद रखे अगर शुरुवात अच्छी हो तो आधा काम वहीं हो जाता है वरवशाय में कोई भी कागजी कारवाही करते समय शौधानी बढ़ती ये समय नुक्षान होनी की स्थिती बन रही है कारुपारी गतिवीध्या अभी लंबित रहे की सरकारी शेवरत लोगों के लिए कोई इस्पेशल ड्यूटी लग सकती है बात करते हैं सेहत की आप काम के पीछे इतने पागल हैं कि कई बार तो अपनी उपलब्धियों पर खुशोना ही भूल जाते हैं इनसे खुशे मैसूस करने के लिए एक प्रसन बनाए और उसके उटतर ढूंडें प्रसन इस तरह के हो सकते हैं क्या घर में आपके पसंद बीदाफल मौजूद हैं क्या आपके अलमारी में आपके मन पसंद कपड़े हैं इसके बारे में भी सोचे कि आप कैसे दिखते हैं आजश का उपाए आजश आप गाय को हरी घांस खिलाएं सुब रहेगा जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें आपका दिन शुब हूँ